भौतिक आँखों से सोते रहना सामान्य जीवन का हिस्सा है, परंतु उसकी भी एक हद है। यदि उस हद को पार कर दिया जाए तो अनेकों नुकसान ही नुकसान होते हैं। लेकिन यदि मानसिक सुप्तावस्था की बात की जाए, मानसिक नींद की बात की जाए, मानसिक नींद का सीधा अर्थ अंधकार एवं अज्ञान से है, तो यह स्वीकार्य नहीं है। यह चिंताजनक है, यह दुखद और नुकसानदायक है। मानसिक रूप से सोते रहना, इसका सीधा सीधा अर्थ है अपना नुकसान करना, पूरे समाज का नुकसान करना, अपने देश का नुकसान करना, पूरे दुनिया एवं ब्रह्मांड का नुकसान करना। यदि इसी मानसिक निद्रा के वशीभूत होकर दुनिया का प्रत्येक व्यक्ति अपनी ऐसी हालत कर ले तो कल्पना की जा सकती है यह समाज, यह देश, यह दुनिया का क्या हाल होगा। पर ऐसा नहीं है कि दुनिया के सभी लोग इस अवस्था में हैं, नहीं। कुछ ऐसे अवश्य लोग हैं जो जागृतावस्था में हैं, जो चेतनावस्था में हैं, जो मानसिक रूप से जागृति पसंद करते हैं और वे अपने जीवन में इसका निर्वहन भी करते हैं। और मैं यही देखना तो चाहता हूँ, यही तो बताना चाहता हूँ कि दुनिया के प्रत्येक व्यक्ति को जागृतावस्था में आना चाहिए, चेतनावस्था में आना चाहिए। ये भौतिकता की चकाचौंध जो हमारी आँखों के ऊपर पट्टी लगा देती है, उसे संभालना होगा, उसे हटाना होगा।
जब तक इस भौतिकता की पट्टी को आँखों से नहीं हटाया जाएगा और अंतरात्मा के पटों को खोला नहीं जाएगा, अंतरात्मा से जागृतावस्था में नहीं प्रवेश किया जाएगा, तब तक इस समाज, इस देश या इस दुनिया का कल्याण कभी भी नहीं हो सकता। और यदि हम चाहते हैं कि हमारा समाज, हमारा देश, हमारी दुनिया उस राह पर चले, उस राह पर पहुँचे जिस राह में केवल और केवल सुख है, कल्याण है, आनंद की अनुभूति है, तो हमें फिर जागृतावस्था में आना होगा।